जय श्री गणेश दोस्तों, welcome to Diamond Classes. मैं अर्जुन खरे आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Diamond Classes में स्वागत करता हूं। जैसे कि आप सभी को पता है कि वह चैलेंज सीरीज चल रही है आप लोगों के लिए, जिसका आज हम लोग लेक्चर फोर देखने वाले हैं। ठीक है, पुराने लेक्चर तीन लेक्चर हो चुके हैं इसके, जिसने नहीं देखे हैं और डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। ये चैलेंज सीरीज आपके MPSI, MP POLICE, व्यापम का कोई भी एग्जाम हो, सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, 50 में से आपको 50 क्वेश्चन दिए जाते हैं, जिसमें 40 सही करके बताने पड़ते हैं आपको। अगर 40 नहीं आ रहे हैं सही तो आप लोग को थोड़ी सी और मेहनत करनी है। ठीक है, सभी लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे और जिसने भी सभी लोग वीडियो को लाइक कर देंगे। ठीक है, जिससे हमें ये पता लगेगा कि चैलेंज सीरीज आपको पसंद आ रही है और आगे भी आपको चैलेंज सीरीज चाहिए। ये सीरीज आपकी एग्जाम तक चलती रहेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने चैलेंज सीरीज पार्ट फोर का बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है, बताएंगे इसका उत्तर क्या होगा। दुलदुल घोड़ी नृत्य मध्य प्रदेश की किस जनजाति का मूल है? तो कौन सी जनजाति का मूल है? सहरिया, बिल्कुल ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर होगा फ्रेंड, सहरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ले आते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, स्वतंत्र भारत के नवे राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा का जन्म मध्य प्रदेश के कौन से शहर में हुआ था? तो कौन से शहर में हुआ था फ्रेंड्स? बहुत ही शानदार, जो लोग भी ऑप्शन डी सोच रहे हैं बिल्कुल सही सोच रहे हैं। आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, अक्टूबर 1926 में यूपीएससी में शामिल होने वाले पहले अध्यक्ष कौन थे? तो पहले अध्यक्ष कौन थे फ्रेंड्स? रॉस बार्कर। ठीक है, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, बहुत बहुत ही जलप्रपात कायाकल्प के कारण उत्पन्न होने वाले देश का एक उदाहरण है। तो किसका एक उदाहरण है फ्रेंड्स? बिल्कुल निक स्थल, निक पॉइंट। ठीक है, ऑप्शन ए इसका सौ पे सटीक उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। चंडीगढ़ में चंडीगढ़ में प्रसिद्ध रॉक गार्डन के निर्माता कौन है? तो चंडीगढ़ में प्रसिद्ध रॉक गार्डन के निर्माता कौन है? बिल्कुल सही जवाब होगा इसका ऑप्शन सी। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पंद्रहवा पंद्रहवा वित्त आयोग 2019 के अंत तक अपनी रिपोर्ट केंद्र सरकार को सौंप देगा। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है फ्रेंड्स? एन के सिंह। बिल्कुल ऑप्शन सी इसका सौ प्रतिशत सटीक उत्तर है। आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, नीति आयोग नीति आयोग शासी परिषद के अध्यक्ष कौन है? तो कौन है भैया नीति आयोग के अध्यक्ष? बताएंगे। बिल्कुल भारत के प्रधानमंत्री।
ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सौ प्रतिशत सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है भैया हमारा, इंदौर में लाल बाग महल पैलेस डैश द्वारा बनाया गया था। तो लाल बाग पैलेस किसके द्वारा बनाया गया था इंदौर में, बताएंगे? बिल्कुल महाराजी शिवाजी राव होलकर, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ठीक है, वीडियो पसंद आ रहा है तो सभी लोग लाइक करेंगे। देखिए फ्रेंड, लाइक करने से ये पता चलेगा कि आपको क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं और Challenge सीरीज आपको और आगे भी चाहिए। ठीक है, बिल्कुल, तो लाइक करें, कोई भूलेगा नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रीवा, बताएंगे रीवा सौर परियोजना मध्य प्रदेश राज्य के बाहर के कौन से संस्थागत ग्राहकों को बिजली की आपूर्ति करती है? तो किनको करती है भैया? बिल्कुल दिल्ली मेट्रो, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सौ प्रतिशत सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जिले में 35 फुट लंबी भैरव बाबा की मूर्ति एक ही चट्टान से मिली है? तो कहाँ से मिली है फ्रेंड्स? बिल्कुल ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर है, रीवा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, वराह क्या थे? तो बताइए वराह क्या थे? बिल्कुल सोने के सिक्के, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सौ प्रतिशत सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। यूनेस्को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल हम्पी को पहली बार डैश द्वारा खोजा गया था। तो किसके द्वारा खोजा गया था फ्रेंड्स? ठीक है, बताएंगे इसका उत्तर क्या होगा? बिल्कुल colonel Colin Mackenzie, option B इसका बिल्कुल सौ प्रतिशत सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने आ गया है भैया कि दाबू प्रिंट मध्य प्रदेश में प्रचलित एक प्राचीन डैश हाथ ब्लॉक प्रिंटिंग तकनीक है। तो कैसी तकनीक है? मड रेजिस्ट। ठीक है फ्रेंड्स, बिल्कुल ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सौ प्रतिशत सटीक उत्तर दे रहे हैं आप लोग, मड रेजिस्ट। ठीक है, लाइक करते चलेंगे फ्रेंड्स, सभी लोग लाइक करते चलेंगे बिल्कुल बाकायदा। अगला क्वेश्चन, नर्मदा, ठीक है सॉरी, मध्य प्रदेश के इस संरक्षित क्षेत्र को हाल ही में गुजरात में गिर से शेरों के लिए स्थानांतरण के लिए राष्ट्रीय उद्यान के रूप में अधिसूचित किया गया है, वह क्षेत्र कौन सा है? तो वो कौन सा क्षेत्र है? ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब, कूनो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। मध्य प्रदेश में प्रशासनिक संभाग की संख्या कितनी है? तो मध्य प्रदेश में संख्या कितनी है संभागों की? दस। ऑप्शन डी बिल्कुल सौ प्रतिशत सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदिरा गांधी बांध नर्मदा नदी पर एक बहुउद्देशीय परियोजना है, यह निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो कौन से राज्य में स्थित है? बहुत ही शानदार और प्यारा सा प्रश्न है और उसका प्यारा सा उत्तर हमारा मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश सरकार, ठीक है, मध्य प्रदेश सरकार ने शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं उद्यमियों को घर पर मास्क बनाकर कमाने के लिए कौन सी योजना शुरू की थी? तो कौन सी योजना शुरू की थी फ्रेंड्स? बिल्कुल जीवन शक्ति योजना, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सौ प्रतिशत सटीक उत्तर है। आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ग्रैंड स्लैम, ग्रैंड स्लैम खिताब जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन थे? तो कौन थे पहले भारतीय खिलाड़ी ग्रैंड स्लैम खिताब जीतने वाले? महेश भूपति, ऑप्शन बी बिल्कुल सौ प्रतिशत सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। भोपाल गैस ट्रेजेडी, बताएंगे इसका उत्तर क्या होगा? भोपाल गैस ट्रेजेडी कब हुई थी? तो कब हुई थी भोपाल गैस ट्रेजेडी? बहुत ही नॉर्मल सा और इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है, 1984, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, मध्य प्रदेश के किस जिले में भारत का पहला ग्रीनफील्ड सेज स्थापित किया गया था? तो बताइए कहां पर किया गया था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इंदौर, बिल्कुल ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, इंदौर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया आपका भैया, ग्वालियर में सास बहू मंदिर का निर्माण निम्नलिखित में से किस राजा द्वारा कराया गया था? तो कौन से राजा द्वारा कराया गया था? सही उत्तर होगा माहीपाल, बिल्कुल ऑप्शन सी। वीडियो को लाइक करते चलेंगे, अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करे बिना नहीं जाएंगे, ठीक है, और बेल आइकन पे प्रेस कर लेंगे। काफी सारी क्लासेस आपके हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगी, प्लेलिस्ट सेक्शन को जरूर देखेंगे। चलिए बिल्कुल आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। रामदेवरा, रामदेवरा बेटा अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो कौन से राज्य में स्थित है? कर्नाटक, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सौ प्रतिशत सटीक उत्तर है। Next question, Sanjay Dubri tiger reserve बनते प्रदेश के किस जिले में स्थित है? बताइए संजय डुबरी टाइगर रिजर्व कौन से प्रदेश में, कौन से जिले में स्थित है मध्य प्रदेश के? सभी लोग यहाँ पे बताएंगे, बिल्कुल सीधी, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सौ प्रतिशत सटीक उत्तर है, सीधी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। स्लेट पेंसिल उद्योग मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले का मुख्य उद्योग है? तो कौन से जिले का मुख्य उद्योग है? बिल्कुल मंदसौर, ऑप्शन सी, बिल्कुल नॉर्मल सा प्रश्न था ये वाला तो। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी महिला क्रिकेट खिलाड़ी मध्य प्रदेश से है? तो मध्य प्रदेश से कौन है? बिल्कुल सही उत्तर होगा इसका संध्या अग्रवाल, ऑप्शन सी बिल्कुल सौ प्रतिशत सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लता मंगेशकर का जन्म कब हुआ? बताइए कब हुआ था लता मंगेशकर जी का जन्म? सही जवाब 28 सितंबर 1999, ऑप्शन डी। अगर क्वेश्चन आपके जितने भी नंबर आए आपके, ऐसा नहीं है कि अगर 40 से कम नंबर आ रहे हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट नहीं करेंगे, आप बताएंगे आपके कितने मार्क्स आए हैं, ठीक है। और सभी लोग वीडियो को शेयर करे बिना कोई नहीं जाएगा, ठीक है। शेयर करेंगे शुरू से लेके, ठीक है, ध्यान रखेंगे आप लोग को शेयर करना है ज़्यादा से ज़्यादा, जब भी आपके आगे और क्लासेस आती रहेंगी चैलेंज सीरीज की। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के किस प्रसिद्ध लेखक ने अपने व्यंग के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार विकलांग श्रद्धा का दौर जीता है? बताइए किसने जीता है? हरिशंकर परसाई, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सौ पे सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। निम्नलिखित में से किस हिंदी फिल्म अभिनेत्री का जन्म और पालन पोषण मध्य प्रदेश में हुआ है? तो किसका हुआ है? सभी को पता है, जया बच्चन जी का, ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने भी है नॉर्मल सा। भौगोलिक क्षेत्र के संदर्भ में मध्य प्रदेश भारत का देश सबसे बड़ा राज्य है, तो कौन सा सबसे बड़ा राज्य है फ्रेंड्स? ठीक है, चलिए दूसरा, बिल्कुल ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है दूसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। मध्य प्रदेश पुलिस, बताइए मध्य पुलिस पुलिस का ध्येय वाक्य मतलब मोटो क्या है? मध्य प्रदेश पुलिस का मोटो क्या है? सभी को पता है यहाँ पे देशभक्ति जनसेवा, क्योंकि आप लोग पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता होगा देशभक्ति जनसेवा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, भारतमाला, ठीक है, भारतमाला परियोजना का उद्देश्य क्या है? तो क्या है उद्देश्य? चलिए राजमार्गों का निर्माण करना, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सौ पे सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में गांवों की कुल संख्या, ठीक है, बताइए मध्य प्रदेश में गांवों की कुल संख्या कितनी है? तो कितनी है? सही उत्तर होगा पचास हजार से अधिक, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सौ पे सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। किस भारतीय को वर्ष 2017 में विश्व सुंदरी मतलब मिस वर्ल्ड के खिताब से नवाजा गया था? तो किसको नवाजा गया था? मनुश्री चिल्लर, ऑप्शन सी बिल्कुल सौ पे सटीक उत्तर है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस पद्म भूषण, ठीक है, किस पद्म भूषण पुरस्कार विजेता शास्त्रीय गायिका को ठुमरी की रानी के नाम से जाना जाता है? तो किसको जाना जाता है ठुमरी की रानी के नाम से? गिरजा देवी, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, ठीक है, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, प्रतिष्ठित एथलीट गगन नारंग निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो कौन से खेल से जुड़े हुए हैं? शूटिंग, बिल्कुल ध्यान रखेंगे, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सौ पे सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने, मध्य प्रदेश के लगभग लोगों को आधिकारिक तौर पर अनुसूचित जनजातियों के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। तो कितने लोगों को किया जाता है फ्रेंड्स? बिल्कुल वन अपॉइंट फाइव, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, मध्य प्रदेश के निम्नलिखित शहरों में से कहाँ लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान स्थित है? तो कहाँ पर है? ग्वालियर। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सौ प्रतिशत सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा घोषित संबल योजना का उद्देश्य निम्न प्रदान करना है। तो क्या है संबल योजना का उद्देश्य? मुफ्त या सब्सिडी वाली बिजली। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश में साक्षरता दर क्या है? तो क्या है साक्षरता दर मध्य प्रदेश की 2011 के अनुसार? 69.32, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में तीन दोहरे शतक बनाने वाले एकमात्र खिलाड़ी कौन है? तो कौन है friends? Rohit Sharma. Option C इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदुस्तानी, ठीक है, हिंदुस्तानी संगीत के जनक तानसेन मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से कौन से स्थान से संबंधित है? तो कौन से स्थान से संबंधित है? बेहट। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश पर्यटन विकास निगम का ध्येय वाक्य, आदर्श वाक्य क्या है? बताइए उनका मोटो क्या है मध्य प्रदेश पर्यटन टूरिज्म का? ठीक है, सभी को पता है the heart of incredible India. Option C इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश, बताइए मध्य प्रदेश में माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है? भोपाल। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। वीडियो को लाइक कर देंगे फ्रेंड जिसने अभी तक लाइक नहीं किया है, और चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, ठीक है, और शेयर जरूर करेंगे सभी लोग। सभी लोग ध्यान से रखेंगे, शेयर शेयर करना कोई नहीं भूलेगा और लाइक करना कोई नहीं भूलेगा। इससे हमें पता चलेगा कि आपको और आगे चैलेंज सीरीज चाहिए और आपको चैलेंज सीरीज पसंद आ रही है, ठीक है। चैलेंज सीरीज के शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आप लोगों को। मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से कौन से शहर में सिक्योरिटी पेपर मिल स्थित है? तो कहाँ पर है security paper mill? Hoshangabad. Option D इसका बिल्कुल सौ प्रतिशत सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, मेरी इक्यावन, ठीक है, बताएंगे मेरी इक्यावन कविताएं मध्य प्रदेश से संबंधित निम्नलिखित में से किस लेखक की कृति है? तो किस लेखक की कृति है? अटल बिहारी वाजपेयी जी। बिल्कुल ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर होगा, अटल बिहारी वाजपेयी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, भारत में निम्नलिखित में से किस धर्म के साथ टावर ऑफ साइलेंस संबंधित है? तो टावर ऑफ साइलेंस किससे संबंधित है? पारसी धर्म से। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, प्रथम भारतीय स्वदेशी रंगीन फिल्म निम्नलिखित में से कौन सी है? तो कौन सी है? किसान कन्या। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सौ प्रतिशत सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, यह डॉक्टर एम बाल मुरली कृष्ण देश के एक प्रसिद्ध कलाकार थे। तो किसके प्रसिद्ध कलाकार है? कर्नाटक गायन। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक नृत्य नाटक है? तो कौन सा एक नृत्य नाटक है बताएंगे फ्रेंड, इसका उत्तर क्या होगा? कौन सा है? कथकली। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सौ प्रतिशत सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। पंजाब में अनाज काटने के समय निम्न में से कौन सा लोक नृत्य प्रचलित है? तो कौन सा लोक नृत्य प्रचलित है? भांगड़ा। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सौ प्रतिशत सटीक उत्तर है। चलिए बिल्कुल आज हम यही हमारे फोर्थ सीरीज, ठीक है, चैलेंज सीरीज का पार्ट फोर खत्म हो गया है फ्रेंड। पचास क्वेश्चंस सभी लोग कमेंट करके बताएंगे कितने मार्क्स आए। ये देखिए मैंने आपकी हजार प्लस एमसीक्यूज की, ठीक है, ये पीडीएफ है आप लोगों की, इसकी पाँच घंटे की क्लास ली थी मैंने बकायदा, जिसने नहीं देखी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी आपको प्लेलिस्ट की, ठीक है, वहां से आप देख सकते हैं ये, ठीक है, पाँच घंटे की क्लास। और अगर किसी को इसकी पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अगर पीडीएफ डाउनलोड करने से कोई समस्या हो रही है तो आपको दिया गया है ये व्हाट्सएप नंबर, देखिए आपकी स्क्रीन पे ये व्हाट्सएप नंबर है, इस पे आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं अगर कोई दिक्कत हो रही है डाउनलोड करने से तो, ठीक है। धन्यवाद, जय श्री गणेश। वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, ठीक है। थैंक यू, जय श्री गणेश, ठीक है। लाइक करके हमें क्या मोटिवेशन मिलेगा और हमें पता लगेगा कितने लोगों को ये चैलेंज सीरीज पसंद आ रही है और आगे चाहिए, ठीक है। बिल्कुल सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा। थैंक यू, जय श्री गणेश, धन्यवाद।